आज हम लोग DAV class 7 का social Science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि चैप्टर नंबर 23 को हमें स्टार्ट करना है। इस चैप्टर का टाइटल है markets around us. इसमें टॉपिक्स तो बहुत कम है, लेकिन जितने भी टॉपिक हैं उसको बहुत डिटेल में हम लोग को पढ़ना है, इसीलिए इसको हम लोग 2 से 3 पार्ट में ख़त्म कर लेंगे। ये इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट है और अगर ये चैप्टर आपके स्कूल के सिलेबस में है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जितना जल्दी हो सकेगा इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी हम अपलोड कर देंगे। अब आपको DAV GURU पर हर क्लास और हर सब्जेक्ट के वीडियोस मिल जाएंगे। जितने भी चैप्टर्स को अभी तक हम कंप्लीट करवा चुके हैं उनके वीडियोस को हम DAV GURU के PLAYLIST में डाल दिए हैं, तो एक बार आप PLAYLIST को जरूर चेकआउट कीजिएगा। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर पढ़ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले जो क्लासेस हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। इस चैप्टर में ज़्यादा अलग-अलग टॉपिक्स नहीं है। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ मार्केट के बारे में, और इसी टॉपिक के अंदर में बहुत सारे छोटे-छोटे टॉपिक्स भी हैं, उनको भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा मार्केट्स एंड डेमोक्रेसी, ये दोनों एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, और उसके बाद ये पूरा चैप्टर हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा। In our day to day life, हमारे डेली लाइफ के लिए we require the services of market. हमें मार्केट की सुविधा चाहिए, क्योंकि हमारे घर में जितना भी सामान का ज़रूरत पड़ता है सबको हम लोग मार्केट से ही खरीद पाते हैं। मार्केट को अगर हम लोग सिंपल भाषा में डिफाइन करना चाहें तो मार्केट क्या होता है? Market is a place, market एक ऐसा जगह है हैविंग शॉप्स, जहाँ पर दुकानें हमें देखने को मिलती है, सेलिंग वेजिटेबल्स, और जहाँ पर सब्जियाँ बेची जाती है, क्लोथ्स यानी कि कपड़े बेचे जाते हैं, और स्टेशनरी यानी कि पढ़ाई लिखाई का सामान बेचा जाता है, एटसेट्रा। और इसके अलावा भी बहुत सारे सामान बेचे जाते हैं। इन एग्जैक्ट टर्म, लेकिन अगर हम लोग मार्केट को टेक्निकली डिफाइन करना चाहें तो मार्केट क्या होगा? Market can be defined as a place. Market एक ऐसा प्लेस होता है वेयर बायर्स एंड सेलर्स, जहाँ पर बायर यानी कि खरीदार, सामान को खरीदने वाले, एंड सेलर्स मतलब बेचने वाले, engage in a activity of sale and purchase, जहाँ पर बायर्स भी होते हैं और सेलर्स भी होते हैं, और वो एक खास टाइप के एक्टिविटी में इंगेज्ड होते हैं, एक खास टाइप का एक्टिविटी करते हैं, और वो एक्टिविटी क्या होता है? Activity of sale and activity of purchase, मतलब सामानों को खरीदते भी हैं और बेचते भी हैं। तो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि what is market, तो आपको ये वाला डेफिनेशन लिखना है, यहाँ से शुरू करके यहाँ तक। अगर आप ये वाला डेफिनेशन लिखते हैं तो ये गलत नहीं होगा, बट आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेगा अगर आप ये वाला डेफिनेशन लिखेंगे तो। The buyer and seller can meet in a shop और अ मॉल। बायर यानी कि खरीदने वाला और सेलर यानी कि बेचने वाला, और ये कहाँ पर मिल सकते हैं? They can meet in a shop, या तो दुकान में मिल सकते हैं या तो एक शॉपिंग मॉल में मिल सकते हैं। एंड द बायर, और जो खरीदने वाला होता है ना, can pay for the goods और सर्विसेज, और बायर जो होता है वो पे कर सकता है किस चीज़ के बदले में, गुड्स के बदले में, यानी कि किसी सामान के बदले में या सर्विसेज के बदले में। अब देखिए गुड्स क्या होता है, सर्विसेज क्या होता है, इसका समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इन दोनों टर्म्स को हम लोग बार बार यूज़ करने वाले हैं। अगर आप कोई भी फिजिकल सामान खरीद के लाते हैं ना, जैसे कि आप दुकान गए और कॉपी खरीद के ले आए, पेन खरीद के ले आए या कोई भी खाने का सामान खरीद के ले आए, तो उसको हम लोग गुड्स बोलेंगे। लेकिन अगर आप दुकान जाकर या कहीं और जाकर मार्केट में अगर आप कोई भी सर्विस परचेज करते हैं, जैसे कि आप इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करते कर देते हैं, या आप मोबाइल का रिचार्ज करवा लेते हैं, या टेलीफोन का बिल पे करते हैं, या टेलीफोन का रिचार्ज करवाते हैं, तो इसके बदले में आपको कोई फिजिकल सामान नहीं मिलता है, आपको इसके बदले में सर्विसेज मिलता है। तो हम लोग मार्केट से दोनों चीज़ खरीद सकते हैं, हम लोग गुड्स को भी खरीद सकते हैं और सर्विसेज को भी खरीद सकते हैं थ्रू कैश और क्रेडिट कार्ड और एनी अदर मोड। और इसके बदले में हम लोग पेमेंट कैसे कर सकते हैं, या तो डायरेक्टली हम लोग कैश दे देंगे, या तो हम लोग क्रेडिट कार्ड के थ्रू पे करेंगे, या तो उसके अलावा भी जितने सारे मेथड्स हैं उससे भी हम लोग पे कर सकते हैं। अब जैसे कि देखिए आजकल हम लोग यूपीआई ज़्यादातर यूज़ करते हैं, उसके अलावा हम लोग इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, तो बहुत सारा पेमेंट का मेथड है जिसके थ्रू हम लोग मार्केट जाके गुड्स या सर्विस के बदले में पेमेंट कर सकते हैं। अब हम लोगों को पढ़ना है कि मार्केट जो होता है वो कितने टाइप का होता है। तो मार्केट मेनली दो टाइप का होता है, आपको याद रखना है। एक होता है होलसेल मार्केट और एक होता है रिटेल मार्केट। अब इसके बारे में जितना डिटेल्स यहाँ पर दिया है ना उसको हम लोग बाद में रीड करेंगे, पहले इसको समझ लेते हैं कि होलसेल मार्केट क्या होता है और रिटेल मार्केट क्या होता है। मार्केट में आप जितना भी सामान देखते हैं वो बनता कहाँ है, उसका दो ही सोर्स है, या तो उसको कोई मैन्युफैक्चरर अपने फैक्ट्री में बनाएगा, या तो कोई फार्मर यानी कि कोई किसान अपने खेत में उपजाएगा। और इन दोनों जगह से पहले सामान का प्रोडक्शन होता है, सामान पहले बनता है और उसके बाद वो बेच देते हैं होलसेलर को। एक ऐसा इंसान होता है जो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ वो सामान, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में उस सामान को खरीदता है और अपने पास स्टॉक करके रखता है, और उसी को हम लोग बोलते हैं होलसेलर। अब ये होलसेलर क्या करता है, छोटे-छोटे रिटेलर्स को वो सामान बेचता है। अब रिटेलर के पास चले गया सामान, जो कि आप अपने आसपास में दुकान देखते हैं ना, वो सब रिटेलर कहलाते हैं। तो उनके पास सामान चले गया उनके दुकान में, उसके बाद वो सामान जाता है कस्टमर के पास जब आप उससे ख़रीद लेते हैं। तो ये चेन को फॉलो करते हुए सामान आपके पास पहुंचता है। सबसे पहले यहाँ पे प्रोडक्शन हुआ, उसके बाद बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में उससे उस सामान को होलसेलर ने ख़रीदा, उसके बाद रिटेलर ने उससे ख़रीदा और उसके बाद कस्टमर ने उससे ख़रीदा। अब देखिए यहाँ पर सामान का दाम भी इंक्रीज़ होता है। मान लीजिए यहाँ पर जो सामान बनाना उसका अगर पाँच रुपया दाम है तो होलसेलर के पास जाने के बाद वो छः रुपया में बिकेगा, और फिर उसके बाद जब रिटेलर के पास जाएगा ना तो वो उसको सात रुपया में बेचेगा।
और जब फिर वो कस्टमर के पास जाएगा तो वो सात रुपया में उसको मिलेगा। तो स्टार्टिंग में जो सामान था कितने का था, पाँच रुपया का ही था ओरिजिनली, लेकिन कस्टमर के पास जाते जाते उसका दाम बढ़ गया, कितना हो गया दाम, सात रुपया हो गया। तो हम लोग बोल सकते हैं कि अगर कस्टमर को कम दाम में ही सामान चाहिए तो उसको कहाँ से लेना पड़ेगा, उसको प्रोडक्ट, प्रोड्यूसर के पास से लेना पड़ेगा जहाँ पर सामान बन रहा है। लेकिन बहुत सारे केसेस में ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। जैसे कि अगर आप अगर आप सिटी में रहते हैं तो वहाँ से आप सीधे फार्मर के पास जाके सब्जी तो नहीं खरीद सकते ना, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा। आप जा सकते हैं होलसेलर के पास, लेकिन होलसेलर के पास भी जाने पर एक दिक्कत आता है। होलसेलर आपको थोड़ा मोड़ा नहीं देगा। अगर आप चाहेंगे कि एक किलो हम सामान ले ले तो आपको नहीं देगा, आपको इससे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सामान लेना पड़ेगा तभी ये देगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ख़रीदता है और ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ही बेचता है। तो ये थोड़ा मोड़ा सामान आपको नहीं देगा, उसके लिए आपको रिटेलर के पास ही जाना होगा। तो अगर आपको सस्ता में चाहिए तो आपको बहुत ज़्यादा सामान एक साथ खरीदना होगा, और अगर आपको कम सामान ही चाहिए तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा और उसके लिए आपको रिटेलर के पास जाना होगा। तो बस यही सब बेसिक चीज़ है जो कि आप ऑलरेडी जानते हैं, बस सिस्टमेटिक तरीके से हम लोग को यहाँ पे पढ़ना है और यहाँ पर जो जो भी डेफिनेशन दिया गया है उसको हम लोग को याद करते जाना है। A buyer can save a lot of money by buying directly from wholesale market. अगर आप अपना पैसा बचाना चाहते हैं, अगर एक बायर पैसा बचाना चाहता है तो वो सामान को होलसेल मार्केट से खरीद सकता है। As the wholesaler buys directly from the producer, क्योंकि होलसेलर जो है ना वो डायरेक्ट प्रोड्यूसर से खरीद के लाता है, मतलब या तो मैन्युफैक्चरर से या तो फार्मर से, वहाँ से डायरेक्ट सामान उठा के लाता है। तो अगर आप होलसेलर के पास जाएंगे तो आपको कम में सामान मिल सकता है। But they do not sell in small quantities, they only sell in bulk. लेकिन अगर आप होलसेलर के पास जाएंगे तो थोड़ा सामान अगर आप लेना चाहें तो आपको नहीं मिलेगा, स्मॉल क्वांटिटी में आपको नहीं मिलेगा, आपको वहाँ पर सिर्फ बल्क में सामान मिलेगा। मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी अगर आपको खरीदना है तभी आपको होलसेलर के पास जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर रिटेलर के बारे में बताया गया है जहाँ से हम लोग कम क्वांटिटी में भी सामान को खरीद सकते हैं। यहाँ पर लिखा है the retailer sells the goods in smaller quantities और numbers but at a higher price. एक रिटेलर जो होता है ना, वहाँ से हम लोग स्मॉल क्वांटिटी में भी, कम क्वांटिटी में भी सामान को खरीद सकते हैं, लेकिन वहाँ पर हम लोग को थोड़ा सा ज़्यादा पैसा पे करना पड़ता है। और ज़्यादा पैसा क्यों पे करना पड़ता है? As he or she buys from the wholesaler and adds the cost of transportation, investment of money, time, storage charges and profit on the price of goods. Retailers जो होते हैं ना, उनको होलसेलर से ही सामान खरीदना होता है और कभी-कभी वो मैन्युफैक्चरर या फार्मर से भी डायरेक्ट सामान।
सामान को खरीद लेते हैं। लेकिन इस केस में उनको बहुत सारा सामान एक बार में ही खरीदना पड़ता है और इस केस में यहाँ पर इनका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जुड़ जाता है इसमें, उसके बाद उसको मेंटेनेंस करने का मेंटेनेंस कॉस्ट जुड़ जाता है, वो जो सामान इतना सारा ख़रीदा उसको रखने के लिए जो जगह चाहिए उसका रेंट भी लगता है। तो इस तरह से बहुत सारा कॉस्ट इसमें ऐड हो जाता है वो जो सामान खरीद के लाया उसमें। और उसके साथ साथ इसको प्रॉफिट भी चाहिए, फ़ायदा भी चाहिए, नहीं तो क्यों फालतू में बैठ के दुकान में सामान बेचेगा। तो ये सब चीज़ ऐड करके जो सामान यहाँ से पाँच रुपया में निकला था ना, वो सामान को इसको बेचना पड़ता है सात रुपया या आठ रुपया में, तभी इसको फ़ायदा होता है। और जितना इसने इन्वेस्टमेंट किया था, जितना भी इसने खर्च किया था, वो सब इसका निकल पाता है। If the payment is not made right way and goods are bought on credit then the retailer further increases the margin. अब देखिए, अगर आप किसी रिटेलर के पास जाएंगे और उसको या तो पैसा पे नहीं करेंगे या तो आप वहाँ से उधार लेके चले आएंगे सामान को, तो उस केस में रिटेलर क्या करेगा, आपसे ज़्यादा पैसा चार्ज कर सकता है, वो अपना मार्जिन को बढ़ा लेता है। अब देखिए, मान लेते हैं कि आप पचास रुपये का सामान खरीद के लाएँ, अगर आप बोलते हैं कि नहीं नहीं चलिए कल दे देते, तो आपको पहले ही बोल देगा कि नहीं पचास रुपये का नहीं है, ये दाम बढ़ गया, अब इक्यावन रुपया लगता है या बावन रुपया लगता है, तो आपको बाद में उसको बावन रुपया देना पड़ेगा और इस केस में उसका मार्जिन जो होगा ना वो बढ़ जाएगा। Every city has a wholesale market. जितना भी सिटी इंडिया में है ना, हर जगह आपको होलसेल मार्केट देखने को मिलेगा। फ्रॉम वेयर, जहाँ से the goods are supply to the retailers, जहाँ से सामान सप्लाई होकर रिटेलर्स के पास पहुँचता है और उसके बाद रिटेलर से उस सामान को खरीद कर हम लोग अपने घर में यूज़ करते हैं। अब देखिए, जितना कुछ हम लोग अभी तक पढ़े उससे हम लोग क्या कंक्लूड कर सकते हैं। हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं कि there is a difference in price of goods between the wholesale market and the retail market. मतलब होलसेल मार्केट में सामान का दाम और रिटेल मार्केट में जो सामान का दाम है उसमें हम लोग को डिफरेंस देखने को मिलेगा। होलसेल मार्केट में आपको सामान कम दाम में मिल जाएगा और रिटेल मार्केट में आपको थोड़ा सा ज़्यादा पे करना पड़ेगा। लेकिन एक और कंडीशन है, होलसेल मार्केट में आपको सामान बहुत ज़्यादा एक ही साथ खरीदना पड़ेगा और रिटेल मार्केट में आप थोड़ा-थोड़ा करके भी सामान को खरीद सकते हैं। The more people involve in the chain means addition in the cost of commodity at every level. इसका मतलब ये हुआ कि सामान जितने सारे लेवल से होकर कस्टमर के पास पहुंचता है ना, उतना ही ज़्यादा सामान का दाम बढ़ते जाता है। मान लीजिए अगर कस्टमर खरीद पाता डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर से या डायरेक्टली फार्मर से, तो उसको जो पाँच रुपये का सामान है ना, पाँच रुपया में ही मिल जाता। लेकिन अभी क्या हो रहा है, फार्मर या मैन्युफैक्चरर पहले होलसेलर को बेचते हैं, फिर होलसेलर रिटेलर को बेचते हैं, फिर रिटेलर कस्टमर को बेचते हैं, और इस बीच में इन लोगों का फ़ायदा भी ऐड होता है। इन दोनों का जो कॉस्ट होता है, मेंटेनेंस कॉस्ट, रेंट वगैरह, वो सब भी ऐड होता है, जिसके कारण से सामान का दाम बढ़ जाता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जैसे जैसे लेवल्स बढ़ेगा, जैसे जैसे नंबर ऑफ पीपल बीच में बढ़ेंगे, उसी तरीके से सामान का दाम भी इंक्रीज होगा। अब देखिए वही चीज़ यहाँ पर लिखा भी है, they all have to make profit at every level. जितने भी लोग बीच में आते हैं ना, उनको प्रॉफिट कमाना होता है to pay for their investment, ताकि वो जो पैसा इन्वेस्ट करके रखे हैं ना, उसका फ़ायदा उनको मिल सके।
मैन पावर भी लगता है, मतलब लोग भी लगते हैं, उसका भी खर्च निकल सके। प्रीमाइसेस मतलब दुकान बनाने के लिए भी जगह चाहिए तो उसका रेंट वगैरह लगता है तो वो भी निकल सके। उसके अलावा स्टोरिंग फैसिलिटी मतलब सामान को स्टोर करके रखने में, मेंटेन करके रखने में भी पैसा खर्च होता है ताकि सामान ख़राब ना हो एटसेट्रा। और इसके अलावा भी बहुत सारा छोटा मोटा खर्च है, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन में भी खर्च लगता है सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में। तो इस तरह से जितना सारा खर्च होता है ना, ये सब और ज़्यादा ऐड होगा अगर लेवल्स की संख्या बढ़ेगी। अब देखिए हम लोग को समझना है कि प्राइस ऑफ गुड्स यानी कि किसी भी सामान का जो दाम होता है ना, वो कैसे डिसाइड होता है। आपके दिमाग में सबसे पहले यही चीज़ आएगा कि वो सामान को बनाने में जितना ज़्यादा खर्च होता है ना, उसी चीज़ से उस सामान का दाम डिसाइड होता है। लेकिन आप इमेजिन कीजिए कि आप कोई भी सामान को बनाते हैं, मान लेते हैं उस सामान को बनाने में आपको एक सौ रुपया खर्च हुआ, लेकिन वो सामान का यूज़ ही नहीं है। आप अगर उसको मार्केट में सेल करने जाएंगे तो कोई इसको खरीदेगा ही नहीं। क्या इस सामान को आप एक सौ एक रुपया में बेचकर या एक सौ दो रुपया में बेचकर आप दो रुपया या एक रुपया का प्रॉफिट कमा सकते हैं क्या? नहीं ना। तो एक सामान का दाम जो होगा ना मार्केट में क्या होगा, वो उस सामान के कॉस्ट प्राइस पे यानी कि उस सामान को बनाने में कितना पैसा खर्च हुआ है उस पे तो डिपेंड करता ही है, लेकिन कम्प्लीटली उस पे डिपेंड नहीं करता है। इसके साथ साथ दो और फैक्टर्स हैं जिस पे किसी भी सामान का दाम डिपेंड करता है, और वो दो फैक्टर क्या है? पहला तो फैक्टर है डिमांड और दूसरा फैक्टर है सप्लाई। अब हम लोग को ये समझना है कि डिमांड क्या होता है और सप्लाई क्या होता है। यहाँ पर देखिए लिखा है the price of goods in market is determined by the factors like demand by the buyers और कंज्यूमर्स, सप्लाई बाय द फार्मर्स और मैन्युफैक्चरर्स एटसेट्रा। एक सामान का दाम जो है ना मेनली दो ही चीज़ पे डिपेंड करता है। पहला क्या है, पहला जो फैक्टर है वो है डिमांड, मतलब कितना ज़रूरत है उस सामान का मार्केट में। जो बायर्स है ना, जो खरीदने वाले हैं, उनको कितना ज़रूरत है उस सामान का, इस पे डिपेंड करता है। और उसके साथ साथ इस पे डिपेंड करता है कि उस सामान का अवेलेबिलिटी क्या है। अगर सामान बहुत ज़्यादा मात्रा में मार्केट में अवेलेबल होगा तो सस्ता बिकेगा, क्योंकि हर तरफ वही चीज़ दिखेगा तो सस्ता ही बिकेगा ना। लेकिन अगर सामान बहुत कम क्वांटिटी में, बहुत लिमिटेड क्वांटिटी में अगर आपको मार्केट में देखने को मिलता है तो वो सामान का दाम ऑटोमेटिकली महंगा हो जाएगा। ऐसा ही कुछ प्याज के साथ होता है। प्याज देखिएगा जब मार्केट में बहुत ज़्यादा सप्लाई होता है तो हर तरफ आपको प्याज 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 दिखेगा और उस समय आपको प्याज पाँच से दस रुपया किलो मिल जाएगा। लेकिन जहाँ पर प्याज का शॉर्टेज आता है, जहाँ पर मार्केट में प्याज का सप्लाई घटता है, तो आय हाय एक सौ रुपया दो सौ रुपया के जी प्याज का दाम हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर डिमांड और सप्लाई का डेफिनेशन दिया गया है। दोनों डेफिनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये पूछा जाता है तो आप इसको याद कर लीजिएगा। यहाँ पर लिखा है the demand for a goods is defined as an amount of commodity for which people are willing to pay and buy. देखिए डिमांड क्या होता है, डिमांड किसी भी सामान का वो क्वांटिटी है, वो अमाउंट है, वो मात्रा है जिसको लोग खरीदना चाहते हैं पैसे पे करके।
अगर किसी भी सामान को लोग नहीं खरीदना चाह रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि उस सामान का डिमांड मार्केट में नहीं है, उसको लोग नहीं मांग रहे हैं। अगर किसी भी सामान को बहुत ज़्यादा लोग खरीदना चाह रहे हैं और उसके लिए इवन ज़्यादा पैसे भी पे करना चाह रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि उस सामान का डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा है। अब देखिए सप्लाई किसको बोलते हैं। Supply of a good is the quantity that the supplier are willing to put in the market. Supply किसी भी सामान का वो क्वांटिटी है जिसको सप्लायर यानी कि जो सेलर्स होते हैं वो मार्केट में पुट करते हैं उसको सेल करने के लिए। अब देखिए अगर कोई सामान मार्केट में आपको हर तरफ दिख रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि उस सामान का सप्लाई मार्केट में बहुत ज़्यादा है, मतलब हर तरफ उसका अवेलेबिलिटी है। लेकिन अगर मार्केट में कोई सामान आपको मिल ही नहीं रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि उस सामान का सप्लाई जो है ना मार्केट में बहुत कम है। इन दोनों को हम लोग एक और एग्जाम्पल के थ्रू बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। जब जियो का सिम लॉन्च हुआ था तो आपको याद होगा कि डिमांड बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा लोग चाहते थे कि जियो का सिम खरीदे, लेकिन उस समय सप्लाई बहुत ज़्यादा कम था, आपको कहीं जियो का सिम मिलता ही नहीं, बहुत लंबा लंबा लाइन लगा हुआ था। लेकिन अब क्या हो गया, अब डिमांड बहुत कम हो गया, मतलब बहुत सारे लोगों के पास जियो का सिम आ गया तो डिमांड कम हो गया और अभी सप्लाई बहुत ज़्यादा है, मतलब आप कहीं पे भी किसी भी दुकान पे चले जाएंगे आपको जियो का सिम बहुत आसानी से मिल जाएगा। When the price of a good is rises the supply also rises, when the price goes down the supply also goes down. अब देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, मार्केट कैसे चलता है उसके बारे में बताया गया है। अगर किसी भी सामान का दाम बढ़ जाता है, यहाँ पे लिखा है ना when the price goes up, अगर दाम बढ़ जाता है किसी भी सामान का तो उसका सप्लाई भी कंपनी बढ़ा देती है। जैसे कि आप फार्मर के केस में ले लें, फार्मर्स क्या करते हैं, आलू को कोल्ड स्टोर में रखते हैं और जैसे आलू का दाम बढ़ता है उस आलू को कोल्ड स्टोरेज से निकाल के मार्केट में सेल कर देते हैं। उसी तरीके से मैन्युफैक्चरर भी करते हैं, कोई भी सामान है, कॉपी पेन किताब कुछ भी है, जैसे उसका दाम बढ़ता है मार्केट में, जैसे उसका ज़रूरत पड़ता है वैसे जो सप्लायर होते हैं उसको लेकर मार्केट में डाल देते हैं और उसको हायर प्राइसेस पे सेल करना शुरू कर देते हैं। When the price goes down, लेकिन जैसे सामान का दाम घट जाता है, कम हो जाता है, the supply also goes down, तो उसके साथ साथ सप्लाई भी कम हो जाता है। अब कंपनी बहुत सारा सामान बनवाती है या फार्मर्स जो होते हैं बहुत मेहनत करके फसल को उगाते हैं, अब सामान को कम दाम पे तो नहीं बेच सकते हैं, उसको क्या करते हैं, स्टोर कर लेते हैं अपने पास, उसको जमा करके रख लेते हैं और जब तक सामान का दाम कम रहता है ना उस समय तक सप्लाई को भी वो रोक देते हैं, सप्लाई मार्केट में बंद कर देते हैं। मार्केट कैसे काम करता है उसके बारे में और अच्छे से समझने के लिए थोड़ा सा हम लोग हिस्ट्री में पीछे जाएंगे। यहाँ पर देखिए बताया गया है ड्यूरिंग द ब्रिटिश पीरियड, अंग्रेजों के समय में फार्मर्स जो थे ना उनसे ज़बरदस्ती कॉटन उगवाया जाता था, सूती का खेती करवाया जाता था।
एज द ब्रिटिश इंडस्ट्रीज़, क्योंकि ब्रिटेन में जितना सारा इंडस्ट्रीज़ था ना, required huge amount of cotton as raw material, क्योंकि उनको कॉटन का ज़रूरत होता था बहुत अधिक मात्रा में रॉ मटेरियल के रूप में। द कॉटन क्लोथ, और उसके बाद वो लोग उससे क्या बनाते थे, सूती कपड़ा बना लेते थे। The cotton cloth was then imported from Britain, उसके बाद ब्रिटेन से उस कपड़े को इंडिया लाया जाता था। And sold all over India, और फिर उसको पूरे इंडिया में बेचा जाता था। This was a fatal blow to Indian weavers that destroy the Indian cotton industry, और इसके कारण जो भारत के वेवर्स थे ना, भारत के जो बुनकर थे, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और भारत में जो कॉटन इंडस्ट्री चल रहा था ना, वो सब बंद हो गया। डू यू नो में देखिए एक पॉइंट दिया गया है जो कि आप ऑलरेडी जानते हैं। यहाँ पर लिखा है बाइंग और सेलिंग जो होता है ना, अब आप बिना मार्केट जाए भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? By tele marketing and internet. अब देखिए टेली मार्केटिंग क्या होता है। अगर आप किसी भी सामान को ख़रीदने के लिए फ़ोन करके दुकानदार से बात करते हैं और उस सामान को फ़ोन के थ्रू ही खरीद लेते हैं और सामान आपके घर में पहुंच जाता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं टेली मार्केटिंग। और इंटरनेट के थ्रू हम लोग कैसे सामान खरीद सकते हैं, उसमें तो आप खुद ही एक्सपर्ट हैं, ये तो आपको बताना नहीं होगा। आफ्टर इंडिपेंडेंस, भारत के आज़ाद होने के बाद भारत के मार्केट का क्या हुआ उसके बारे में हम लोग जानेंगे। Indian market has come a long way, Bharat का मार्केट जो है, भारत का जो बाजार है, बहुत आगे आ चुका है। Our policies were aimed at reviving our traditional crafts, setting up of and safeguarding Indian industry. हमारे सरकार ने ऐसे ऐसे पॉलिसीज़ बनाए जिससे कि हमारे ट्रेडिशनल क्राफ्ट, उसके साथ साथ हमारे भारत में जितने सारे इंडस्ट्रीज़ थे, कॉटन इंडस्ट्री जैसे हो गया, बहुत सारे क्राफ्टिंग इंडस्ट्रीज़ थे, उसको बढ़ावा दिया गया, उसको फिर से सेटअप किया गया और जितने भी पुराने इंडस्ट्री थे उनको भी सेफ गार्ड किया गया ताकि वो बंद ना हो सके। Hence in a place of cotton as a raw material the export of cotton cloth was encouraged. अब देखिए क्या हुआ भारत के आज़ाद होने के बाद, कॉटन जो पहले एक्सपोर्ट किया जाता था ना भारत से, उसको बंद कर दिया गया। अब क्या हुआ, अब उसके बदले में कॉटन का कपड़ा एक्सपोर्ट किया जाने लगा भारत से। अब अंग्रेजों को हम लोग यहाँ का कपड़ा पहनाते हैं, कॉटन अब हम लोग उसको नहीं बेचते हैं। करेंटली अब देखिए इंडिया जो है, India is exporting garments all over the world. India जो है ना कपड़ा पूरे दुनिया में सप्लाई करता है, एक्सपोर्ट करता है। Our fashion industry is also attracting buyers. हमारा जो फैशन इंडस्ट्री है बायर्स को यानी कि खरीदार को अट्रैक्ट करता है। कैसे? By organising fashion shows in India and abroad. हमारा देश जो है ना बहुत सारे फैशन शोज़ करता है भारत में भी और भारत से बाहर भी। Buyers are coming to India even from Paris and Milan. Bharat में कपड़े खरीदने के लिए जो बायर्स हैं वो पेरिस से भी आते हैं और मिलान से भी आते हैं। आपको पता है पेरिस और मिलान का नाम ही यहाँ पे क्यों मेंशन किया गया है? क्योंकि पेरिस और मिलान जो है ना वो fashion capital of the world माना जाता है। मतलब पूरी दुनिया में सबसे अच्छा फैशन, सबसे अच्छा कपड़ा जो है ना, कपड़ा का डिज़ाइन आपको पेरिस में और मिलान में ही देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ से भी लोग जो हैं वो भारत में आते हैं कपड़े खरीदने के लिए। अब देखिए रिटेल मार्केट और होलसेल मार्केट्स के अलावा भी एक टाइप का मार्केट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं वीकली मार्केट्स। इसके नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि वीकली मार्केट ऐसा मार्केट होता होगा जो कि सप्ताह में एक ही दिन लगता होगा। यहाँ पर देखिए इसका डेफिनेशन भी दिया है, आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे लिखा है many markets are also set up on specific days of the week. बहुत सारे ऐसे मार्केट होते हैं जो कि सप्ताह के कुछ खास दिन ही लगते हैं। In different parts of many cities and town, बहुत सारे सिटीज़ में और टाउन्स में ये मार्केट आपको देखने को मिलेंगे, विलेजेस में भी होते हैं। They are known as weekly markets, और इसी मार्केट को हम लोग वीकली मार्केट बोलते हैं। इसका दो लोकल नेम भी है, एक है फरी, इसको हम लोग फरी भी बोलते हैं या पटरी बाज़ार भी बोलते हैं। मेरे इधर इस मार्केट को एक वीकली मार्केट लगता है जिसको हम लोग हटिया बोलते हैं और संडे को लगता है। आपके इधर भी ज़रूर लगता होगा। आपके इधर उस मार्केट को क्या बोलते हैं आप कमेंट में लिखकर बताइएगा। वीकली मार्केट का सिस्टम क्या है इसको ध्यान से समझिएगा, आपको एक्सप्लेन करने के लिए बोला जा सकता है। The shopkeeper set up shops on the road side और इन एन ओपन स्पेस। जितने दुकानदार होते हैं वो अपना दुकान सेटअप करते हैं, अपना दुकान लगा लेते हैं कहाँ पे, रोड साइड में, मतलब सड़क के किनारे दुकान लगा लेते हैं, या तो किसी ओपन स्पेस में, अगर कहीं पे फील्ड है जो कि खाली है तो वहाँ पर दुकान लगा देते हैं। फॉर द डे, मतलब एक ही दिन के लिए ये दुकान होता है, and then close at night, और उस दुकान को रात में बंद कर दिया जाता है। The goods are cheaper here, यहाँ पे सामान आपको बहुत सस्ते दाम में मिल जाएगा। और उसका रीज़न क्या है, as no expenditure is incurred on maintaining permanent shops like rent, electricity etcetera, क्योंकि यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कॉस्ट होते हैं ना वो उनको नहीं देना पड़ता है। जैसे कि अगर आप एक परमानेंट शॉप की बात करें, अगर किसी ऐसे दुकान की बात करें जो कि हमेशा एक ही जगह पे होता है, तो उनको रेंट पे करना पड़ता है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करना पड़ता है, और भी बहुत सारे खर्चे हैं जो कि उनको उठाना पड़ता है। इसके कारण से सामान का दाम जो है वो ज़्यादा हो जाता है उनके दुकान में। People go to such markets, लोग जो होते हैं इस मार्केट में जाते हैं, यानी कि वीकली मार्केट में जाते हैं। क्यों जाते हैं? As most thing of daily use are available at one place and they do not have to go to different places to buy what they need. मतलब इस मार्केट में जो वीकली मार्केट होता है यहाँ पर डेली यूज़ का जितना सामान होता है ना सब आपको मिल जाएगा। और इसी कारण से सप्ताह में जो एक बार मार्केट लगता है ना वहाँ पर देखिएगा आप बहुत ज़्यादा भीड़ होगा, वहाँ पर लोग जाते हैं और अपने डेली नीड का जितना सारा सामान होता है उसको खरीद लेते हैं। मोर ओवर इसके अलावा एक और फ़ायदा है आपका वीकली मार्केट से, जो कि है the customers are free to bargain. आप वहाँ पे बार्गेनिंग भी कर सकते हैं। अगर किसी भी सामान का दाम चालीस रुपये आपको बोला जाए तो आप उसको कम करवा के तीस में भी ले सकते हैं। लेकिन यही चीज़ आप मॉल में करके देखिए, आपको बोलेगा वो रहा दरवाज़ा, आप चले जाइए।
इस वाले डू you know में बताया गया है the change over from supplying raw material to finished product. जब हम लोग रॉ मटेरियल से एक फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाते हैं, एक प्रोडक्ट तैयार करते हैं, जैसे कि हम आपको बताएं ना, कॉटन से क्या बनाया जाता था, अभी भी बनाया जाता है, कॉटन से कपड़ा बनाया जाता है और जाता था, और इस कपड़ा को हम लोग क्या बोलेंगे, फिनिश्ड प्रोडक्ट बोलेंगे, और कॉटन को क्या बोलेंगे, रॉ मटेरियल बोलेंगे। तो जब कॉट, एक रॉ मटेरियल से फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाया जाता है ना, उससे क्या होता है, उससे जॉब्स जनरेट होते हैं, मतलब नौकरी मिलती है लोगों को। और नौकरी किन किन लोगों को मिलती है, अनस्किल्ड लोगों को भी मिलता है, सेमी स्किल्ड लोगों को भी मिलता है, और प्रोफेशनली ट्रेंड एक्सपर्ट्स को भी नौकरी मिलती है। अनस्किल्ड किसको बोलेंगे, जिसको कुछ भी नहीं आता है। अब जैसे कि सामान को एक जगह से उठा के दूसरे जगह ले जाना है, तो उसमें किसी स्किल का ज़रूरत नहीं है, उसके लिए कोई भी वो काम कर सकता है, तो उनको भी नौकरी मिल गया। सेमी स्किल्ड मतलब जिसको थोड़ा मोड़ा स्किल आता है, जैसे कि कपड़ा सिलना आता है, कपड़े को अच्छे से फोल्ड करना आता है, तो उनको हम लोग सेमी स्किल्ड बोलेंगे। और प्रोफेशनली ट्रेंड एक्सपर्ट को तो नौकरी आसानी से मिल ही जाता है, जैसे कि आपको अच्छा सा डिज़ाइनिंग आता है कपड़ा में करने, अलग अलग तरह का कपड़ा आपको बनाने आता है, तो आप प्रोफेशनली ट्रेंड एक्सपर्ट हो गए और आपको तो जॉब मिलेगा। तो तीनों कैटेगरी के लोगों को इस कारण से जॉब मिलता है जब एक रॉ मटेरियल से फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाया जाता है। अब देखिए दूसरे डू you know में यहाँ पर मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग के बारे में बताया गया है। लिखा है कि मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग दोनों एक चीज़ नहीं है, दोनों अलग अलग हैं। एडवर्टाइजिंग क्या होता है, छोटा सा डेफिनेशन यहाँ पर लिखा है। Advertising persuades the customer to buy. Advertising का इतना ही मीनिंग होता है, एडवर्टाइजिंग का इतना ही एम होता है कि वो कस्टमर को बाय करने के लिए, किसी भी सामान को खरीदने के लिए प्रेरित करे। लेकिन मार्केटिंग क्या होता है, मार्केटिंग में पूरा सिस्टमेटिक प्लानिंग होता है कि कैसे एक बायर को सेलर के पास लाया जाए और उनके बीच में सामान का बाइंग और सेलिंग हो सके। Markets keep changing all the time. Market जो होता है ना, वो समय के हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से हमेशा बदलते रहता है। The wholesale market is giving way to retail giants like the Reliance Fresh, Big Bazaar, Shoppers Stop, Vishal Mega Mart etcetera. हम आपको पढ़ाए थे कि होलसेल से अगर आप सामान खरीदते हैं तो आपको बहुत सारा सामान एक साथ खरीदना पड़ेगा और उसके लिए आपको थोड़ा सा कम पैसा पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको कम सामान खरीदना है तो आपको जाना पड़ेगा रिटेलर के पास और वहाँ पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा पैसा पे करना होता है। तो इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए जो होलसेल मार्केट है ना, वो अब कन्वर्ट होके रिटेल जाइंट्स बन चुका है। रिटेल जाइंट कहने का मतलब क्या हुआ, ये उतना ही जाइंट है जितना होलसेल मार्केट है, मतलब उतना ही सामान आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा, लेकिन आप रिटेल में सामान को खरीद सकते हैं। जैसे कि अगर आपको एक बिस्किट का डब्बा चाहिए तो एक बिस्किट का डब्बा यहाँ से आप खरीद सकते हैं, उसके लिए आपको पूरा बोरा बिस्किट का नहीं खरीदना पड़ेगा। They run chain stores in different cities. जितने भी आपको रिटेल जाइंट्स देखने को मिलेंगे ना, सभी का अलग अलग सिटीज़ में आपको स्टोर देखने को मिलेगा। They have gained popularity. ये सब इतने पॉपुलर क्यों है उसका रीज़न यहाँ पे दिया है।
As they buy directly from the producers और मैन्युफैक्चरर्स, क्योंकि ये जिस भी सामान को बेचते हैं ना उसको डायरेक्टली वहीं से ले आते हैं जहाँ पे सामान बनता है। जैसे कि रिलायंस फ्रेश, ये फल और सब्जियों को बेचता है और ये डायरेक्टली फार्मर से सामान को खरीद के ले आता है। अगर हम लोग बिग बाज़ार या शॉपर स्टॉप या विशाल मेगा मार्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, आपको कपड़ा मिलेगा और पैक्ड फूड आइटम्स वगैरह मिलेंगे। तो ये सब भी जहाँ पर मैन्युफैक्चर होता है ना वहीं से डायरेक्टली फैक्ट्री से उठा कर ले आते हैं। और उसके बाद ये क्या करते हैं, and sell to the customer at reasonable price, उसको कम दाम में बेच देते हैं इन कंफर्टेबल एटमॉस्फेयर। और यहाँ का एटमॉस्फेयर भी बहुत अच्छा होता है, आदमी को शॉपिंग करने में बहुत मज़ा आता है, हर तरफ एसी वगैरह लगा होता है यहाँ पे। Most people prefer shops in the neighbourhood, बहुत सारे लोग अपने आसपास के दुकानों को ही प्रेफर करते हैं, वहीं पर जाना पसंद करते हैं। For their day to day requirement, अपने डेली यूज़ के सामान को खरीदने के लिए। As they can visit them any time, क्योंकि वो वहाँ पे कभी भी जा सकते हैं। अब देखिए, मान लीजिए आपको एक डब्बा बिस्किट खरीदना है तो उसके लिए आप मॉल थोड़ी चले जाएंगे, आप पहले अपने आसपास के दुकान में उसको खोजेंगे और वहीं से आप उसको परचेज कर लेंगे। मोर ओवर, और इससे एक और फ़ायदा है, the customer and the shopkeeper know each other well. जो कस्टमर होता है यानी कि जो खरीदने वाला होता है और जो शॉपकीपर होता है, जो दुकानदार होता है, दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से जान जाते हैं। And the goods are also available on credit, और सामान उधार में भी एक कस्टमर ले सकता है। So the payment can be made at a later date as per the convenience of the customer. और इसके बाद कस्टमर यानी कि जो बायर है अपने सहूलियत के हिसाब से बाद में किसी भी डेट पर उस पेमेंट को बाद में पे कर सकता है। तो फाइनली हमने यहाँ तक इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन और टाइप्स ऑफ मार्केट, जो कि बहुत लंबा टॉपिक था, दोनों को हमने कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट पार्ट में हम लोग मार्केट्स एंड डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ेंगे, जो कि अगेन बहुत ज़्यादा लंबा टॉपिक है। अगर ये चैप्टर आपके स्कूल के सिलेबस में है, इसका सेकेंड पार्ट भी आपको चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर बताइएगा। अगर बहुत सारे बच्चे बोलेंगे तो इसका सेकेंड पार्ट भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। अब तक social Science के जितने सारे चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है, उनके वीडियोस को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास को देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।